हमारा कारेकरम देख रहे हैं सभी दर्शकों का सभी यातकों का हार्दिक अभिनंदन है सु स्वागत है भक्ति रस लाइव में मंदो आज हम चर्चा करेंगे कि आहोई अश्टमी का त्विहार क्यों मनाया जाता है किसलिए मनाया जाता है होई अश्टमी के त्विहार से हमें क्या लापराप्त होता है तो बंदो सरप्रथम मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कारतिक क्रिशन पक्ष की अश्टमी तिथी जो इस बार 31 अक्तोबर 2018 को आ रही है इसमें बार कोंसा आ रहा है बुद्वार आ रहा है जो धन हमारे अच्छे स्थानों पर लगे जो धन बेकार ना हो इसी परकार गना गरे तो बच्चे भी अगर संसकारी होंगे बच्चे भी अगर बुद्धी मान होंगे तो वो हमारे यश्ट को बढ़ाएंगे तो उसके लिए हम प्रातना करते हैं किस से? अश्टमी से. किस अश्टमी से? मा अहोई अश्टमी से. मा अहोई का सबरूप जिसकी आप पूजा करते हो और मा अहोई को प्रिये लगने वाले वस्तुमें भी मा को चड़ाते हो. तो बंदु इन तुहारों के पीछे चुपे हुए भाव को, चुपे हुए घ्यान को जब तक हम नहीं समझते तब तक उस तुहार के मनाने की जो पीछे जो राज है, उस तुहार से जो हमें लाप नाप्त हो सकता है, उस लाप से हम बंचित रह जाते हैं. क्योंकि ये जो तेहार जितने भी हैं ये बरश में केवल एक बार ही आते हैं कार्थिक मास के बिशमें पहले भी मैंने करवा चोत के एपिसोड में आपको बताया था कि इस मास में सूरे भगवान नीच के होते हैं और नीच के होने के बाद वो क्या करते हैं कि वो सभी के उप को बढ़ाने के लिए हम अहोई अश्टमी का बरत रखते हैं तो इस बरत से पूर्व एक दिन पहले हम इस बात का संकल्प लें कि कल हमने अहोई अश्टमी का बरत रखना है और प्राता काल उठ करके नहाद हो करके अपने बच्चों का सनान करवा करके अपने बच्चों को न बच्चों में एक भाव उत्पण हो जाए, उनके अंदर एक भाव बन जाए कि हाँ हमारे माता-पिता हम से बहुत अधिक प्रेम करते हैं, क्योंकि जान नहीं बिन न होई परतीती, बिन परतीती होई नहीं परती, जब तक बच्चों को इस बात का ज्यान नहीं होगा, तब तक हमारा जो ब्रत है वो सफल नहीं हो पाएगा क्योंकि हमें तो पता है लेकर बच्चों से पूछो अहोई अश्टमी तो उनको कुछ पता नहीं है इसलिए बच्चों को संसकार दें बच्चों को बताएं कि बेटा आज हम आपके लिए बुखे रहेंगे बुखे रहने का अर्थात कि मा अश्टमी के चर्णों में प्रातना करेंगे कि आप हमारे बच्चों की लंबी आजू करें क्योंकि कथा में भी यही कथा आती है कि एक जो कुमारी थी बो मिट्टी लेने के लिए गई और बहाँ पर जाकर कि उससे सही के बच्चों की कई हो गई थी फिर मां का ब्रत्त किया और ब्रत्त करने के प्रणाम सब्रूप क्या हुआ कि सभी के सभी जो सात पुत्र थे उसी परकार इन सभी कथाओं से हमने कुछ ग्यान लेना है कथा को सुनना ही नहीं है कि कथा सुन लेकिन उससे ग्यान क्या पराप्त होता है क्यूंकि हम सभी के सभी ऐसे प्राणी है इस संसार में जब आते हैं तो हमसे पाप होते हैं और पाप तीन परकार के हैं मांसिक कर्मना और ये तीन परकार के पाप हम करते हैं और पापों का फल हमारे बच्चों को भोगना पड़ता है ये भी शास्त्र कहते हैं इसलिए जी अश्टमीत थी उसी ही क्षण की निवरिती के लिए मनाई जाती है इस बात को अच्छी तरह से अपने मन में बिठा लें कि हमारे किये गए जितने भी पाप हैं वो हमारे बच्चों को कष्ट दे सकते हैं उसकी निवरिती के लिए एक ओप्षन आती है एक ऐसी लाइफ लैन है हमारे पास जिससे हम उन उपाऊं को करने से अपने उन पापों से अपने बच्चों को मुक्त कर सकते हैं हमारे बच्चों को कोई प्रातना करें और बच्चों को साथ साथ संसकार देते हुए इस बरत को करें तो निश्चित ही इस बरत का फल जो है वो हमें प्राप्त होगा हमारे बच्चे संसकारी बनेंगे बुद्धी मान बनेंगे प्रातना करें मा से कि हमारे बच्चों की बुद्धी में विकास हो मां को पसंद लगने वाले जो उपकरने हैं जैसे मूली मूली हम चड़ाते हैं तो उसका तात्प्रे क्या है कि मूली के जो पत्ते हैं वो हरे बरे होते हैं हमारे बच्चों का जो विकास है वो सदेव हरा बरा रहे गन्य गन्य क्यों चड़ाते हैं क्योंकि गन्य में होती है मिठास और वो गन्य चडाने से जब हम माग को अरपन करते हैं तो वो हमारे बच्चों का भी विकास करते हैं बच्चों के सभाव में मदूरता लाते हैं वो गंबीर होते हैं माता पिता की सेवा करने में बैतत पर रहते हैं और उस पूजा विदी मे आप अपने बच्चों को साएंकाल अपने घर के मंदिर में बिठाए, मंदिर में बिठाने के बाद खुद उस कथा को पढ़िए, कीजिए बच्चों को सुनाए और सुनाने के बाद अहोई माता की आरती कीजिए, फिर अपनी बच्चों के बच्चों की जोली में आप परश इत्यादी जे सारा कुछ करने से और मा का आशिरवाद पहले अहोई माता का आशिरवाद बच्चों को दिलाएं फिर खुद अपने बच्चों को आशिरवाद दें इससे क्या होगा कि आपके बच्चे बृद्धी को प्राप्त करेंगे और आप की जो भी मनों कामना है वो अ आप अध्यात्म से जुडते हैं, ने ने भजन इस चैनल के माध्यम से आप गर बैठे देखते हैं, और बहुत से ज्यान के बंडार इस चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त होते हैं, तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बैल का चिंद दवाएं, ताकि हमारे द्वारा दी गई प्रतेक जानकारी आप तक सहसा से प्राप्त हो सकें, जै श्री कृष्णा, जै श्री रादे, जै श्री कृष्णा, जै श्री रादे.